यह मेरा एडमिक कार्ड है इगनु का आप देख सकते हैं तो सबसे पहले आप लोग इगनु के बारे में नॉलेज नहीं रहते हैं तो आप लोग प्रेसान हो जाते हैं तो सबसे फर्ष्ट प्रेसान नहीं होना है इसमें कुछ नहीं होता है दोस्तों एक्जाम टफ लेता है बट उसमें आप अगर 15 से 16 पेज लिख के आते हैं तो फर्स्ट डिविजन इतना मार्क भी आ जाता है और ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है बट थोड़ा एक्जाम टफ लेता है मैं पटना में दिया था तो अप लोग निश्चिंत रहे हैं कुछ नहीं होता है एक्जाम में जैसे 10 सवका दिये थे उससे भी ज्यादा निश्चिंत रहे हैं और ग्रेस मार्क दे के पास कर दिया जाता है आपको अभी से पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है बट एक्जाम में आपको एक मन्त का कायम मिलता है यानि आज कोई पेपर होता है तो फिर दो से तिन दिन के गैफ के बाद आपका दूसरा पेपर होता है तो वही दो-तिन दिन मैं पढ़ा था बीच में बट जो इंपोर्टेंट अपिक होता है मैं वह बढ़की गया और पूरा लिख दिया था तो मुझे बहु पुछ सकते हैं हम आपको वीडियो के माद्यम से बता दूंगा और सोनुजा चैनल सब्सक्राइब कर लेजिएगा सोनुजा ओफिस